जेगुआर और पूमा के भीछ लडाई हो जाए तो दोने में से कौन द्यादा ताकत हो रहे और कौन जितेगा चलिए जानते है जेगुआर का बाइट फोस vodka होता है वही पूमा का बाइट फोस थीन-सो पचास तक होता है जेगवार का वजन 100 किलो तक होता है वही पुमा का वजन 100 किलो से 120 किलो तक होता है जेगवार 25-25 गंटे की रफ्ता से दोर सकता है पुमा 80-25 गंटे की रफ्ता से दोर सकता है पुमा छोटा बड़ा शिकार कर लेता है इस वीडियो में देखिए कैसे ये जगवार तेजी से दोड़ता हुआ पानी में चलांग लगा देता है नहीं ऐसा नहीं है कि इसका आज नाने का या मस्ति करने का मन कर रहा है जबकि ये मगरमस्च को अपना शिकार बनाने के लिए पानी में खुदा है इस वीडियो में आप लोग देख रहे हैं उंगे की किस तरह जगवार ने मगरमस्च को पकड़ के रखा है और उसके मार डाला जगवार पानी के अंदर गुसकर मगरमस्च को मार सकता है तो इससे ये मालूम पड़ता है कि जगवार कितना ताकत वह रहा है इस लड़ाई में जगवार ही जितेगा